हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और अभी सुबह का टाइम है, हाँ अभी सुबह का ही टाइम है। आ, मैं नहा धो के बैठी थी और सोचा कि क्या करें, आज जल्दी काम हो गया था तो सोच रही थी क्या ही करूँ। तो पहले तो अपने आप को संवार रही थी। मेरे बाल ना ऐसे मतलब थोड़े आगे से ना पता नहीं ऐसे कैसे हो गए हैं, ऊपर करके बांधो थोड़ा सा अजीब सा दिखने लग जाता है, तो उसको थोड़ा सा मैं नीचे कर रही थी। तो अभी मैंने ना सोच रही थी कि अपने यहाँ नेल पेंट जो है वो सबको हटा दूँ थिनर से, तो इसलिए बैठी थी। सोचा चलो एक कोई काम कर लेते हैं बैठे बैठे, मतलब अच्छा नहीं लगता अकेले सा, इसलिए सोचा कुछ करते हैं। और वैसे भी अब नेल पेंट ये सब छुड़ा लो तो ठीक ही है, कब हॉस्पिटल जाना पड़ जाए पता नहीं है, तो छुरा रहेगा तो ठीक ही रहेगा। तो अब यहाँ पे बैठे हैं और अभी तक आप सभी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और हर वीडियो में बोलना पड़ता है मुझे क्योंकि आप लोग नहीं करते, वीडियो देख के चले जाते हो, इसलिए और वीडियो को लास्ट तक देखना। तो यहाँ पे मेरा नेल पेंट रिमूव हो चुका है। उसके बाद बैठी थी अकेले, मेरा ना आज टॉन्सिल बड़ा सा रहा है, तो गले में खा मतलब दर्द सा, कंठ में दर्द सी हो रही है, तो सोचा थोड़ा गर्म चाय करके कुछ पीऊँ तो ठीक हो जाए कहीं। तो यहाँ पे मैं बना रही थी अपने लिए ब्लैक टी, हाँ काली चाय बना रही हूँ क्योंकि मतलब मेरा मन किया ब्लैक टी पीने का। तो यहाँ पे मैं खिड़की से बाहर देख रही थी। यहाँ जब भी मैं खड़ी होती हूँ ना किचन में या तो टाइम पास में, मैं खिड़की से बाहर देखती रहती हूँ, अच्छा लगता है देखना। तो चलिए चाय पत्ती चीनी डल गया है। अब मैं ना आज मेरा बिस्किट खाने का भी मन हो रहा है, तो दो बिस्किट ले लिए अपने लिए। अब चलिए चाय मेरा बन के रेडी हो चुका है, तो इसको छान लेते हैं। इतनी देर में रेडी नहीं होता, मैंने कट कर दिया हुआ है, तो बस इसलिए कि वीडियो लंबी ना हो। और चलिए चलते हैं अब चाय की चुस्की लेते हैं। नींबू डालनी थी लेकिन नींबू है नहीं, और वैसे भी इसीलिए तो सोचा कि बिना नींबू का ही पी लेते हैं, कोई बात नहीं है, चल जाता है। तो यहाँ पे <laughs> बैठ गई हूँ और बच्चे वाली जो चाय बिस्किट बच्चे में, ऐसे मेरा चाय पीती तो नहीं, लेकिन जब भी पीती हूँ तो बिस्किट के साथ ही, क्योंकि बिस्किट के साथ मेरे को चाय पीना अच्छा लगता है। बिस्किट खा करके तब चाय पीना, ये है मतलब जब भी पीती हूँ तो बिस्किट के साथ ही पीती हैं। तो चाय बिस्किट मेरी हो चुकी ख़त्म। तो पहले इसके बाद ना थोड़ा वो होता है टॉन्सिल मेरे पता नहीं कब अजीब सा कंठ हो में हो रहा है। इस मौसम में टॉन्सिल बढ़ जाता है, पता नहीं चलता। ठंड के मौसम में का तो है कि बढ़ जाता है, लेकिन अभी गर्मी के टाइम में <laughs> कौन से कब किसको टॉन्सिल बढ़ता है।
कोई बात नहीं, चलिए यहाँ पे आ जाते हैं, चाय पी लेते हैं। अभी ना टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गई थी और मुझे भूख लग गई थी, खाना भी बना नहीं है तो भूख लग गई थी, सोचा क्या ही करूँ, तो दिमाग में आइडिया आया सत्तू पी लेते हैं। एक जब मेरी मम्मी आई थी ना तीन चार तीन चार नहीं चार पाँच महीने पहले, तो लगभग वो काफ़ी सारा सत्तू लेकर के आई थी। सत्तू ये चने का सत्तू होता है जो बहुत लोग नहीं भी जानते, जनरली यूपी बिहार झारखंड ये सब में ही मिलती है। अब तो धीरे धीरे मुझे लगता है बहुत जगह मिलती है, आंगनबाड़ी में, मुझे हिमाचल में याद है वहाँ भी शायद मिलती है, चना मिलता है या सत्तू पता नहीं। तो ये हमें मतलब खाली हमारे यहाँ ना जनरली अगर कुछ भी हल्का सा खाना हो या पीना हो ना तो सत्तू पी के अपना थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने दिया है सत्तू और उसमें डाले हैं थोड़े से नमक और जीरा पाउडर, रोस्ट ये भुना हुआ जो जीरा है उसको उसका पाउडर है, यही थोड़ा डाला। जी जीरा डालने से ना टेस्ट खुशबू बहुत अच्छी सी आ जाती है। तो इसमें डालते हैं हम पानी। पानी ऊपर से इसलिए डाल रही हूँ ना जिससे वो झाग सा बन के और सत्तू घुल जाए अपने आप से, नहीं वरना सत्तू ना चिपक जे चिपक सी जाती है बर्तन में। तो <laughs> ये जल्दी जल्दी मेरे फेस पे स्माइल भी है सत्तू घोलते घोलते। तो यहाँ पे सत्तू घुल गया, अब इसको गटक लेते हैं सत्तू को। सत्तू क्या बोलेंगे इसको पीने वाले, एक तो हाथ से खा, एक खाने वाला बनाया जाता है, एक सत्तू को पानी में घोल के पीने वाला बनाया। सत्तू के भी बहुत सारे रेसिपीज़ है सच्चे में। हाँ तो चलिए यहाँ पे सत्तू को भी कर लिया हमने फिनिश। और बर्तन तो धोना पड़ेगा ना, चाय पिया हो बर्तन भी अभी पड़े ही हुए हैं, वो ऐसे रखे हुए थे, सोचा कम से कम सत्तू वाले तो बर्तन को धुल के हटा दूँ। तो ये हो चुकी है नेक्स्ट मॉर्निंग, यानी कि राखी का दिन है ये। और एक साड़ी है जो कि खरीद के रखा हुआ है और देख ही सकते हैं ये लेके जाना है मतलब मेरी ननद के लिए। तो ये मतलब राखी है तो राखी बांधने में कुछ तो देना चाहिए उपहार में, तो वही है बस, या तो पैसे दीजिए या कुछ भी दीजिए, लेकिन देना चाहिए बहनों को। तो यहाँ पे एक साड़ी है जो देख ही सकते हैं, अच्छी लग रही है, मैंने मतलब मुझे तो पसंद आ रही है, अब पता नहीं आप लोग देखो कैसा लग रहा है आप लोग को। बस उसके बाद जो कुछ मेकअप का सामान था जो कि मैंने डाल दिए हैं थैले में करके। और ये जो अब साड़ी है, ब्लू कलर की साड़ी है, बहुत प्यारी सी सॉफ्ट में साड़ी है, पता नहीं कैसे उनको पसंद आएगा कि नहीं पसंद आएगा, लेकिन मेरा तो काम है अपने हिसाब से अच्छा करना। तो ये साड़ी कर दी पैकिंग। ये ये पेटीकोट का कपड़ा है, दो मीटर करके है, तो ये इसको भी रख देते हैं पैक करके।
तो हस्बैंड चले गए मतलब उन राखी बंधवाने और अकेले में हो रही थी बोर यहाँ पे तो बैठी थी। तो एक ना मैं बेडशीट खरीदी मतलब ऑनलाइन और मतलब आया था तो बेडशीट तो बहुत अच्छा है देख ही सकते हैं। और ये जो है इसकी पिल्लो कवर जो है ना वो भी अच्छा है, लेकिन सिलाई जो स्टिच किया हुआ इतना कमज़ोर है ना कि पहली धुलाई में ये बिल्कुल सिलाई इसकी ख़त्म ही हो गई। तो सोचा इसको बैठ के क्या करें, सिलाई ही कर देते हैं। तो ये देखिए इतना मतलब बेकार सिलाई कौन करके देता है, कंपनी थोड़ा संभल के अच्छे से करके दिया कीजिए। तो यहाँ पे अभी मैं बैठ के अब करूँगी इसको सिलाई, थोड़ा सा टाइम लगेगा करने में, बहुत ज़्यादा हाथों से सिलना है, सिलाई मशीन तो है नहीं कि जल्दी से हो जाए, हाथों से सिलना है तो थोड़ा टाइम तो लगेगा ही लगेगा।
तो यहाँ पे अभी मेरी सिलाई हो जाए तो उसके बाद नहा धो के मैं फ्रेश हो गई हूँ। और साथ ही मेरे मेरे ननद ने जो है मेरे लिए भेजा है, देख सकते हैं पकवान है, सब्जी है, छोला है, सेवई है, सलाद, पूड़ी, कचौड़ी, मिठाई, ये ये दो अलग मिठाई है, उधर अलग है। और ये गुलगुला है जो हमारे बिहार में ना जैसे कोई प्रेग्नेंट होती है तो उसके रिलेटिव्स के यहाँ से ना मतलब इतने मीठे पकवान बन के आते हैं, तो ये वही है गुलगुला आटे का बनता है, अच्छा लगता है खाने में। तो यहीं पे अब वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।